प्रधान मंत्री जी, केंद्रिय संस्कृती, राज्य मंत्री स्वतंदर प्रभार डॉक्टर महेश सर्मा जी, माने विधायक गर्ण, सिद तेजपाल सिंग नागर जी, सिद पंकल सिंग जी, सिद धेरेंदर सिंग जी, सिमती बिमला सोलंकी जी, सिद जैंदर सिंग जी, बारती जंता पार्टी के सभी पदादिकारी गर्ण, और इतनी बड़ी संख्या में देश के इसवस्षी प्रधान मंत्री और हम सब के नेता आधनिय मोधी जी का स्वागत करने के लिए आप सब यहां पर प्रस्तित्वे हैं आज जब आधनिय प्रधान मंत्री जी, अन्तोदे के पढ़नेता पंडित दिन्द्यालुपाद्ध है जी, कि सिम्रुति को इस प्रतत्त्रिक संस्थान को समर्पित करने जा रहे हैं बुलंसर, अलिगर्ड और नुएड़ा इन जन्पदों के मद्य में एक सुपरपावर थर्मल प्रोजेक्ट की अस्थापना की आधार सिला रख रहे हैं और इस नुएड़ा, ग्रेटर नुएड़ा की मेट्रों के एक्स्टेंशन की कारेका सुभारंब करने जा रहे हैं तो मैं इस होसर पर अपने सुस्षी निता देश के आधनिया प्रधान मंत्री जी का हिर्दय से स्वागत करता हूँ और इनंदन करता हूँ भायो बहनों हम सब जानते हैं कि कल भी प्रधान मंत्री जी ने उत्तर प्रदेश के अंदर 55,000 करोड उपे के प्रयोजनाएं उत्तर प्रदेश वासियों को और देश वासियों को सौपी हैं आक अंवान करिए के 55,000 करोड उपे से अधिक के प्रोजेक्ट पस्चिमें उत्तर प्रदेश में दिली को मेरड के साथ, रैफिट रेल के साथ जोड़ना मेट्रो के उन कार्यों को आगरा मेट्रो का हो कानपूर मेट्रो का हो लखनो मेट्रो का हो गाजियावाद मेट्रो का है और आज ग्रेटर नुएडा के इस मेट्रो कार्य के एक्स्टेंशन का है पब्लिक ट्रांस्पोर्ट सिस्टम को NCR छेतर को न केवल बहतर पब्लिक ट्रांस्पोर्ट की विवस्ता देना पर तो प्रदोशन से मुक्त करने कि ये कारवाई पिसली सरकारों में भी हो सकता था लेकिन इच्छा सक्ति का भाव और एक आम जन्की सुविधा और उस सुविधा के उनसार हम अपनी ओर से पहल कर सकें इसका भाव था उनके लिए कारे नामुम्किन था लेकिन नामुम्किन को इन प्रोजेक्ट के माध्यम से मुम्किन बनाने का कारे किया है हमारे यादन ये प्रदान मंत्री मोधी जी ने इसलिए मैं उनका हिर्दै से स्वागत करता हूँ और विनन्दन करता हूँ लोग कल्यानकारी योजनाएं पंडिदिन द्यालो पाद्याजी ने पिछली सदी के पाँचुए और छटे दसक में अंतोधे की बात की थी और अंतोधे की बात समाज के अंतिम पायदान पर बैठे वे बिक्तिको सासन की सुविधा और समाज की मुख्यधारा के साथ जुड़ने का एक बहतर पहल थी उस बहतर पहल में एक गरीब के पास सिर ढखने के लिए छट हो उसके पास अपने स्वयम की आउसिक्ता के लिए स्वच भारत मिसन में आज एक एक सोचाले प्रते एक गरीब को पलब्द कराने की जो कारवाई युद्दस तर पर हुई है एक गरीब के पास अपना बिद्दुत का कनेक्शन हो एक गरीब के पास अपना रसोई गैस का कनेक्शन हो एक किसान को अपने बीज और खाद को खरीदने के लिए जरुरत पढ़ने पर धन की विवस्ता हो एक गरीब को बहतर स्वास्त की सुविधा प्लब्द हो सके और एक मजदूर को एक असंगटी छेतर के कार्मिक को अपने बुड़ापे का सहरा उसकी पेंसन पराप्त हो सके पिछली सरकारों के लिए सारे के सारे कार्या नामुम्किन थे लेकिन इस नामुम्किन को मुम्किन बनाया है क्योंकि मोदी हैं तो ये नामुम्किन मुम्किन इसलिए बना क्योंकि हमारे पास एक सुस्सी नेता एक दूर दिश्टिता पूर्ण नेता और जिनोंने अपने मेहनत से अपने परिस्रम से अपने पुरसार्त से जाती मत और मजब की राजनीती को समाप्त करके गाउं गरीब किसान नौज़मान महलाएं समाज के प्रतेग तबके को योजनाओं के साथ जोडने उनके जीवनस्तर को उठाने का जो बहतर पहल की पंडित दिन जालुपाद भ्याजी के अंतोदे के सपने को साकार करने की इससे बहतर पहल दूसरी नहीं हो सकती है और इसलिए मैं आज लोईडा की इस दर्त पर इस लक्ट्रोनिक सीटी पर आदनिये प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से स्वाकत और अविनंदन करता हो भाईो बेनो हम सब उत्तर प्रदेश के वासी हैं आप सब जानते हैं आज से लगभग बेड़ वर्स पहले पौने दो वर्स पहले उत्तर प्रदेश में मात्र पांच जन्पदों में बिजली मिलती थी सतर जन्पद बिद्दुद से बंचित थे आज हम पंडित दिन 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 द्यालो पाध्याए ग्राम जोती योजना के माध्यम से सौभाग्य योजना के माध्यम से हर गरीब के घर में विजली देने और उत्तर प्रदेश के सभी 75 जन्पदों में जिला मुख्यालियों को 24 गंटे तैसील मुख्यालियों को 20 गंटे और ग्रामेण छेत्र में अगर हम लोग 18 गंटे की बिद्दुद की आपूर्ती सुनिश्चित कर पा रहे हैं इसके पीछे पेड़ना भी आदनिया प्रधा के लिए जो कार रहे नमुम्किन था उस नमुम्किन को मुंकिन बनाया है। कॉंग्रेस सपा बसपा के लिए जो नामुम्किन था आज नामुम्किन मुम्किन बना है क्योंकि आज नामुम्किन मुम्किन बना है क्योंकि मोदी हैं तो मोदी हैं तो मोदी हैं तो और भाईयो में नो देश की सुरक्सा मुझे लगता है आज इस देश का हर बिक्ती गौरव के अनभूती कर रहा है इस बात को लेकर के तीन घटनाए पुरुवत्तर के राज्यों में कभी अलगाबाद चरम पर था एक ही सर्जिकल स्टाइक ने पुरुवत्तर के सभी आतंकियों को एक साथ नेस्तनाबूत कर दिया दूसरे सर्जिकल स्टाइक ने पाकिस्तान की कमर तोड़ दी और तीसरे एरिस्टाइक ने दुनिया के अंदर पाकिस्तान को ऐसा चित किया कि आज वहाँ भीक मांगते वे फिर रहा है लेकिन उसको कहीं जगे में नहीं मिल पा रही है ये है नित्रत्वा इसको कहते हैं नित्रत्वा यह है जो नामुम्किन को मुम्किन बना दे और मित्रों इस नामुम्किन को मुम्किन बनाने का नाम ही है मोदी और हम सब को गौरव के नभूति करनी चीए अपने ससीन फृत्वा पर कि आज एक साथ इतने प्रोजेक्ट पस्यमी उत्तर प्रदेश और नोड़ा वासियों को उत्तर प्रदेश वासियों को प्राप्त हो रहा है मैं अब हारब्यक्ट करता हूँ आदनिय प्रधान मंत्री जी का मैं धन्य बाद दूँगा डॉक्टर महेश सर्मा जी को स्री आरके सिंग जी को और भारत सरकार को आदनिय प्रधान मंत्री जी की पेना से ये सारे के सारे कारेक्रम युद दस्तर पर जहां आगे बढ़ रहे हैं वहीं साती साथ पुरे देश के अंदर एक नया जोसा आया है एक निया उत्सा आया है एक निया विश्वास जगा है कि भारत लोग कल्यानकरी योजनाओं में भी बिना भेदभाव के हर गरीब के द्वार तक सासन की योजनाओं पहुँचेंगी बिना भेदभाव के पहुँचेंगी और साथी साथ यहाँ भी विश्वास जागरित हुआ है कि बड़ा सा बड़ा प्रोजेक्ट भी अब हम सब के लिए असंभव नहीं है ना मुम्किन नहीं है कल दिल्ली मेरट के बीच में जो रेपिट रेल की आधार सिलाद ने प्रधान मंत्री जी ने रखी है उसका इक कीमत आप जानते हैं कितनी है तीस हजार करोड रुपे तीस हजार करोड रुपे का प्रोजेक्ट एक प्रोजेक्ट एक ही दिन में प्रधान मंत्री जी ने रखा क्योंकि जन्ता की सौलियत के लिए बड़ी से बड़ी प्रयोशनाएं एक साथ चलनी चाहिए और कल उत्तर प्रदेश वास्यों को 55,000 करोड रुपे की रैपिड रेल और मेट्रों की प्रयोशना प्रधान मंत्री जीने समर्पित की हैं बड़े से बड़े प्रोजेक्टाज संबह हो पा रहे हैं तो राज्टिय सुरक्षा के मोर्चे पर भी इसी दिड़ता के साथ आगे बढ़ने का कारे हो पा रहा है और हम सब आज भारत के अंदर विश्वास जिस तेज के साथ भरा है आजने प्रधान मंत्री जी के जिस तेजस्वी ने तृत्वट ने इस देश को ने जोस के साथ आगे बढ़ने की पेनाती है हमारा युवाज जिस विश्वाज के साथ आगे वड़ रहा है मैं इस इलेक्ट्रोनिक सीटी में आजने प्रधान मंतरी जी का इन सभी युवाओं की और से भी हिर्दे से स्वाकत और अविनंदन करता हूँ और मैं एक बार पुना आप सबसे कहूंगा जो हमें सासन की योचनाओं का लाब दिला सके जो इमानदारी के साथ हमारा विकास करा सके और जो इमानदारी के साथ इस देश की आंत्रिक और बायस सुरक्सा को सुद्रड प्रताप्रदान कर सके हमें ऐसे सची नित्रतों पर गारव के अनभूती करनी चाहिए और भारत के 130 करोड की आबादी मोदी जी के नित्रित्व पर गौरब के अन्भूति करती है और इसलिए मैं आप सब से आवान करूंगा आप सब मेरे साथ कहेंगे मैं कहूंगा नाम मुम्किन को मुम्किन बनाना आज नाम जो नाम मुम्किन था वो मुम्किन हुआ क्योंकि मोदी हैं तो मोदी हैं तो मोदी हैं तो बहुत बहुत धन्यबाद जैहिन